नमस्कार। BA भाग प्रथम की इस ऑनलाइन व्याख्यान कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम एक टॉपिक Interval इसको पढ़ेंगे। Interval को समझने के लिए आपको, आपने अगर नाद और श्रुति और आंदोलन संख्या वाला चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको यह ध्यान आएगा कि प्रत्येक स्वर एक निश्चित आंदोलन संख्या आंदोलन संख्या माने एक सेकंड में जो स्वर जिस साज में या जिस वाद्य में या जिस गायन में निकाला जा रहा है, उसमें एक कम, एक सेकंड में जितने कंपन होंगे वह उसकी आंदोलन संख्या कहलाएगी। और आंदोलन संख्या हर स्वर की अलग-अलग होती है। और जैसे जैसे हम सप्तक में आगे बढ़ते हैं, सा से रे, रे से ग, ग से म, म से प, प से ध, ध से नी और नी से सा, तो आंदोलन संख्याएं बढ़ती जाती है। आंदोलन संख्या का मतलब एक सेकंड में हुए कंपन। कहाँ पे कंपन होंगे? जिस साज में, जैसे अगर सितार बजा रहे हैं तो तार में कंपन होंगे, तबला बजा रहे हैं तो उसकी चमड़े में कंपन होते हैं। और अगर हम कोई हवा का वाद्य बजा रहे हैं जैसे बांसुरी या कोई क्लैरिनेट, तो जो उसमें नोड और एंटी नोड्स बनते हैं वो कंपन होते हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि सा का जो आंदोलन संख्या है वो 240 है। इसी तरह से रे की आंदोलन संख्या 270 है, ग की आंदोलन संख्या 300 है, यानी 300 कंपन प्रति सेकंड। एफ या, या म की आंदोलन संख्या 320 है, प की 360 है, ध की 400 है, नी की 450 है और सा की तार सप्तक की चार, सा की 480 है। ये देखिए, इस सा की और इस सा की जो आंदोलन संख्या है उनमें क्या डिफरेंस है। एक सप्तक जैसे ही ख़त्म होता है और हम जब दूसरे सप्तक में स्टार्ट करते हैं तो उसकी फ्रीक्वेंसी पहले वाले सप्तक के सा से एकदम डबल होती है। तो ये फ्रीक्वेंसीज आपको याद रखनी है कि सी मतलब जो वेस्टर्न म्यूज़िक में सी जिसे बोलते हैं वो सा है, डी मतलब रे, ई मतलब ग, एफ मतलब म, जी मतलब प, ए मतलब ध, बी मतलब नी और सी मतलब सा। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। सा 240, रे 270, ग 300, म 320, प 360, ध 400, नी 450 और सा 480। यह ध्यान रखते हुए हम आगे इस चैप्टर को, इस टॉपिक को पढ़ेंगे। तो आंदोलन संख्या या Interval या स्वरांतर ये होते क्या हैं?
किन्हीं भी दो स्वरों के बीच की दूरी को स्वरांतर कहते हैं। दूरी का मतलब क्या हुआ? जो उनमें अनुपात है, आंदोलन संख्याओं का अनुपात, उसको स्वरांतर या इंटरवल कहते हैं। जिस प्रकार सेंटीमीटर अथवा किलोमीटर आदि में लंबाई नापी जा सकती है या ग्राम, किलोग्राम आदि में भार या तौल आंका जा सकता है, उसी प्रकार स्वर की दूरी श्रुति अथवा श्रुत स्वर अंतर के द्वारा नापी जा सकती है। भारतीय संगीत में इस हेतु श्रुति का विधान प्राचीन काल में ही माना गया था। षडज मध्यम अथवा षडज पंचम भाव क्रम से नौ और तेरह श्रुतियों के दूर बताए जाते थे। आपने श्रुति का चैप्टर पढ़ा होगा, उसमें आपने देखा होगा कि चौथी श्रुति पे सा है और तेरहवीं पे म है और सत्रहवीं पे प है। तो नौ और तेरह जो षडज मध्यम यानी सा और म की दूरी कितनी है, वह है नौ श्रुति दूर, और सा प षडज पंचम की यानी तेरह सत्रह माइनस चार वो हो गई तेरह। तो जो षडज मध्यम भाव यानी सा और म का अंतर और षडज पंचम भाव यानी सा और प का अंतर, यह हमारे जो शास्त्रों में नौ और तेरह श्रुतियों को बताया गया है। जब से हमारे शास्त्रकारों ने तार की लंबाई और आंदोलन संख्या की खोज की, तब से गुणांतर द्वारा स्वरों की दूरी बताई जाने लगी। गुणांतर यानी आंदोलन संख्याओं के बीच का अनुपात। तो पाश्चात्य देशों में भी ऐसे प्रयत्न हुए हैं और विभिन्न गुणांतरों के द्वारा विभिन्न दूरियों को अलग अलग नाम रख दिए गए। पाश्चात्य संगीत में स्वरों के नाम के निम्न के अनुसार स्वर अंतर या इंटरवल बताए गए। पहला बताया गया है यूनिसन इंटरवल। देखिए यूनिसन इंटरवल ये क्या कहता है कि जब किन्हीं दो आंदोलन संख्याओं में एक अनुपात एक का अंतर हो, यानी दोनों बराबर हों, पहली आवाज़ भी सा की है या सी की है, दूसरी आवाज़ भी सा और सी की है, तो वह अनुपात यूनिसन इंटरवल कहलाता है। ऐसी अवस्था में दोनों ही आंदोलन संख्याओं का मान समान होगा। जैसे दो सा एक साथ बजाए जाएं, मध्य सप्तक के या तार सप्तक के या किसी भी सप्तक के, तो वो दोनों अगर एक ही स्वर में, एक ही सप्तक के हैं, तो वह उनकी क्योंकि आंदोलन संख्या भी बराबर होगी तो उनका अनुपात भी एक अनुपात एक होगा। चाहे हम प और प को एक साथ बजा रहे हैं तो 360 अनुपात 360 वो भी एक अनुपात एक हुआ, यानी दो समान स्वरों को एक साथ बजाया जाए तो वह अंतर जो है वह यूनिसन इंटरवल या वन is to one का अनुपात कहलाता है। फिर दूसरा होता है ऑक्टेव इंटरवल। ऑक्टेव हमारे भारतीय सप्तक में, भारतीय संगीत में सप्तक को सातों स्वरों को सप्तक कहा जाता है, जबकि वेस्टर्न जो पाश्चात्य पद्धति है उसमें उसको ऑक्टेव कहा जाता है। तो ऑक्टेव Interval क्या है कि जब किन्हीं दो स्वरों में एक सप्तक का अंतर हो तो उसकी दूरी को ऑक्टेव Interval कहते हैं। जैसे मान लीजिए दो अलग अलग स्वर बज रहे हैं, पहला बज रहा है मध्य सप्तक का सा, यानी जिसकी आंदोलन संख्या 240 है, और दूसरा बज रहा है तार सप्तक का सा, यानी उसकी आंदोलन संख्या 480 है। तो इन दोनों के बीच का अनुपात कितना हो गया? वन अनुपात one raise one is to two, यानी एक अनुपात दो, या इसे दो बटे एक का गुणांतर भी कहते हैं। अगर इसमें इस संख्या का भाग देंगे तो यह दो बटा एक आएगा। तो यह Interval ऑक्टेव Interval कहलाता है और इसे परफेक्ट Interval भी कहते हैं। परफेक्ट Interval किन किन को कहते हैं यह हम आपको बाद में पूरा बताएंगे। फिर है फिफ्थ Interval. अब फिफ्थ Interval क्या है कि अगर आप सी या सा से चलें तो उसको पहला स्वर माने तो सा रे ग म प, यानी ये देखिए सा रे ग म प, एक दो तीन चार पाँच, तो पांचवा स्वर कौन सा होता है? प। इसी तरह से C D E F G, तो ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। तो पांचवा स्वर कौन सा हुआ? सा और प का जो अंतर है वो फिफ्थ Interval है, या सी और जी का Interval है। तो इस स्वरांतर को षडज पंचम स्वरांतर भी कहते हैं। हमारे भारतीय संगीत की दृष्टि से इसे षडज स्वरांतर कहेंगे, षडज पंचम स्वरांतर कहेंगे। इसमें दो अनुपात तीन रहता है स्वरों के बीच में। अब आप देखेंगे आ, सा की आंदोलन संख्या कितनी थी? 240, और प की आंदोलन संख्या कितनी है? 360। तो इस 360 में 240 का अगर भाग देंगे तो वह तीन बटा दो आएगा। इसी प्रकार हम अगर 300 यानी ए, इसको पहला स्वर माने एक दो तीन चार पाँच, तो यह भी फिफ्थ Interval है, साढ़े चार सौ और तीन सौ। इसमें अगर आपस में भाग देंगे तो तीन बटे दो आपको नज़र आएगा। तो तीन बटे दो का जहाँ अंतर आता है, या तो यहाँ भी इन दोनों के बीच में भी तीन बटे दो का अंतर है, इन दोनों के बीच भी तीन बटे दो का अंतर है। तो यानी जहाँ पर ये देखिए इस इस स्वरांतर को षडज पंचम स्वरांतर भी कहते हैं। इसमें दो अनुपात तीन अथवा तीन बटा दो का गुणांतर होता है, जैसा मैंने आपको समझाया। तो 360 बटे 240 या 450 बटे 300 यानी सा या प या ग और नी, ये दोनों अंतराल जो है वो पाँचवें अंतराल अंतराल हैं या फिफ्थ Interval हैं या षडज पंचम अंतराल हैं। यह भी एक परफेक्ट Interval कहलाता है। जैसे मैंने बताया सी और जी में या ई और बी में यह अंतराल होगा। फिर होता है फोर्थ Interval. अब फोर्थ Interval फिर आप यहाँ देखिए, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यानी सा और म में, सी और एफ में जो अंतराल है 320 बटे 240, यानी चार बटा तीन। तो यह यह चार बटा तीन का अंतराल फोर्थ Interval है। तो फोर्थ Interval में आप पढ़िए, जब किन्हीं दो स्वरों के बीच तीन बटा चार, तीन अनुपात चार का अनुपात हो या चार बटा तीन का गुणांतर हो, तो उस दूरी को फोर्थ Interval कहते हैं और हिंदुस्तानी संगीत में इसे षडज मध्यम भाव कहते हैं। 240 और 320 में चार बट तीन और चार का अनुपात है और इसे भी परफेक्ट Interval कहला, कहा जाता है। यह Interval सा और म या सी और एफ के बीच में होता है। अब major third interval, major third interval क्या हुआ? जब दो स्वरों के आंदोलन संख्या में पाँच, चार और पाँच का अनुपात हो अथवा पाँच बटा चार का गुणांतर हो, तो इस दूरी को मेजर थर्ड Interval कहते हैं, जो सा और ग में नजर आती है, जिसे भारतीय संगीत के हिसाब से षडज गंधार भाव कहते हैं। सा आपको मैंने बता रखा है, पहले हमने जो चार्ट देखा था उसमें सात दो सौ चालीस का था और ग तीन सौ का था। तो अगर हम तीन सौ और दो सौ चालीस को डिवाइड करेंगे तो यह पाँच बटा चार आएगा। तो पाँच बटे चार का गुणांतर हो या चार अथवा चार अनुपात पाँच का अनुपात हो, तो यह स्वरांतर फोर्थ मेजर थर्ड Interval कहलाएगा और षडज गंधार भाव हमारे भारतीय संगीत के हिसाब से होता है। फिर है minor third interval. Minor third का मतलब जब किन्हीं दो स्वरों में पाँच और छः का अनुपात हो और छः बटे पाँच का गुणांतर हो, इसे हम माइनर थर्ड Interval कहते हैं। अब हमने यहाँ पे क्योंकि बारह स्वरों के सभी बारह स्वरों की कोमल तीव्र की आंदोलन संख्या नहीं लिखी है तो अगर हम लिखेंगे तो कोमल गंधार की जो आंदोलन संख्या है वो दो सौ अट्ठासी आपको नज़र आएगी। तो सा और कोमल गंधार यानी 288 अपॉन 240 यह जो Interval है वह माइनर थर्ड Interval है। सा और कोमल ग का अंतर जो छः बटा पाँच कहलाता है। अब एक मेजर टोन Interval है। मेजर टोन Interval मतलब जिस प्रकार सा और रे के बीच का अंतराल है, सा कितना है? 240, रे कितना है? 270, तो इनमें जो अनुपात है आठ अनुपात नौ या गुणांतर है नौ बटे आठ, इसे मेजर टोन Interval कहते हैं। मेजर टोन Interval जो सी और डी में भी यही रहेगा, ठीक है। इसी प्रकार भारतीय संगीत में से चार श्रुति का अंतर या चतुश्रुति अंतराल कहा जाता है। माइनर टोन Interval होता है जब दो स्वरों में नौ और दस का अनुपात हो अथवा नौ दस बटा नौ का गुणांतर हो, तो यह माइनर टोन Interval कहलाता है। जैसे सा रे जो होता है वो 270 है और ग है वो है 300 है, तो यह जो तीन सौ बटे दो सौ सत्तर यानी दस बटे नौ, नौ और दस का जो अंतराल है, अनुपात है, वह माइनर टोन Interval कहलाता है। और यह रे और ग के बीच में होता है भारतीय संगीत के हिसाब से, और पश्चिम संगीत के हिसाब से यह डी और ई में होगा। आप इसमें यहाँ पे देख भी सकते हैं तीन सौ और दो सौ बीस, यह जो अंतराल है यह दस बटे नौ का है। सॉरी, यह जो यह वाला अंतराल तीन सौ और दो सौ सत्तर, रे और ग वाला अंतराल जो है ना वह दस बटा नौ का है। तीन सौ बटे दो सौ सत्तर अगर इसको डिवाइड करेंगे तो यह दस बटा नौ आएगा। तो यह जो अंतराल है दस बटे नौ का वह सेमी टोन माइनर टोन अंतराल कहलाता है। फिर आता है सेमी टोन अंतराल। सेमी टोन का जो अंतराल है वह आपको दो जगह दिखेगा। एक तो ग और म के अंतर जो दिखेगा, यानी 320 और 360 ग और म 320 और 300 तो अगर 300 और 320 का अनुपात निकालेंगे तो वह 15 अनुपात 16 आएगा और गुणांतर 320 और 300 को 320 में से 300 को भाग देंगे तो वह 16 बटे पंद्रह आएगा। इसी प्रकार 480 और 450 में भी यही अंतराल आएगा, जो तार सप्तक के सा और निषाद के अंतर, अंतराल है, वह भी यही आएगा। तो दो तरह के सेमीटोन हमारे को एक सप्तक एक सप्तक में मिलते हैं, एक ग और म के बीच का और एक शुद्ध निषाद और तार सप्तक के साथ। अब जो आता है वो है major sixth interval. Major sixth interval जब तीन और पाँच का अनुपात हो या पाँच और तीन का गुणांतर हो, जैसे आप देख सकते हैं ध और सा में जो अंतराल है, धैवत का आंदोलन संख्या कितनी है? 400 और सा की आंदोलन संख्या है 240 तो इसमें आपस में जो गुणांतर है वो पाँच बटा तीन का है मतलब तीन और पाँच का अनुपात है इनमें। तो इसे भारतीय संगीत के हिसाब से षड़ज धैवत भाव कहते हैं, जो सा, सा और धै में अंतर जो है। अब माइनर सिक्स्थ जो Interval है वो हम कोमल धैवत की, क्योंकि आंदोलन संख्या हमने पहले लिखी नहीं है, तो कोल, कोमल धैवत की आंदोलन संख्या होती है तीन सौ चौरासी। तो सा और कोमल धैवत का जो अंतर है, यानी आठ बटा पाँच जो अंतराल है, या पाँच और आठ का Interval है, वह माइनर सिक्स्थ Interval कहलाती है और इसे षड़ज कोमल धैवत भाव भी कह सकते हैं। अब इनमें मैंने एक दो अंतराल के बताते वक्त यह बताया था कि इसे परफेक्ट Interval कहते हैं। तो हम किन किन अंतरालों को तो परफेक्ट Interval कहते हैं और किन किन अंतरालों को ऑगमेंटेड Interval कहते हैं, डिमिनिश्ड Interval कहते हैं, ये भी आपको देखने चलना है। परफेक्ट Interval जो सा म, सा प और सा सा, यानी जो unison interval, octave interval, fourth interval और फिफ्थ Interval, ये जो चार Interval थे ये परफेक्ट Interval कहलाते हैं। यानी सा म, सा प, सा और सा सेम स्वर और सा और तार सप्तक का स्वर, unison interval, octave interval, fourth interval और फिफ्थ Interval, ये परफेक्ट Interval कहलाते हैं। फिर होते हैं मेजर इंटरवल्स। मेजर Interval किन किन को कहते हैं? सारे, सा म, सा ध और सा नी, इनको मेजर Interval कहला कहा गया है। फिर होते हैं माइनर Interval. माइनर Interval किन किन को कहा गया है?
कि जब मेजर Interval में एक सेमीटोन यानी एक सेमीटोन को अंतर को कम कर दें, पंद्रह सोलह, पंद्रह बटे सोलह का अंतराल को अगर कम कर दिया जाए तो वह माइनर Interval कहता है, कहलाता है। यह दो प्रकार से संभव है। एक तो हम ऊपर वाले यानी ऊंचे स्वर को आधा इंटर, आधा टोन हटा कम कर दें या नीचे वाले स्वर को आधा टोन बढ़ा दें तो यह माइनर Interval आ सकता है। तो मेजर Interval हमारे कौन-कौन से हैं? सा रे। अब सा और रे मेजर Interval हैं, तो अगर कोमल रे, रे की बजाय कोमल रे कर दिया जाए तो सा और कोमल रे एक माइनर Interval हो गया। इसी प्रकार सा और ध भी मेजर स्वरांतर है, मेजर Interval है, तो इसको अगर सा और शुद्ध ध की बजाय कोमल रे कर दिया जाए तो कोमल रे और शुद्ध ध, यह Interval माइनर Interval है। इस तरह से ऑगमेंटेड Interval क्या होता है? ऑगमेंट ऑगमेंटेड Interval होता है कि जो हमने अब तक पढ़े कि मेजर Interval और परफेक्ट Interval, इनमें जो ऊंचा वाला स्वर है उसको आधा स्वर बढ़ा दें, यानी जैसे सा प, सा प कौन सा जो है फिफ्थ Interval है, इसके पंचम को हम आधा स्वर चढ़ा दें यानी कोमल ध तक कर दें, तो यह एक परफेक्ट Interval ना होकर के ऑगमेंटेड Interval हो जाता है। इसी प्रकार सा म भी एक परफेक्ट Interval है, इसके म को हम तीव्र म कर दें आधा स्वर बढ़ा के, तो वह भी एक ऑगमेंटेड Interval है। इसी प्रकार ऑगमेंट Interval हम जो नीचे वाले स्वर है उसको कम करके भी कर सकते हैं, जैसे सा और प, यह फिफ्थ Interval है और परफेक्ट Interval है। तो परफेक्ट Interval में नीचे वाला स्वर कौन सा हुआ? सा, इसको आधा स्वर नीचे कर दें यानी नी पे कर दें, तो नी और प यह भी एक ऑगमेंटेड Interval है। अब है डिमिनिश्ड Interval, यानी यह स्वरांतर परफेक्ट अथवा माइनर स्वरांतर से एक और सेमीटोन यानी आधा स्वर छोटा होता है। तो सा और प में से ऊपर के स्वर को फ्लैट कर देने से अथवा नीचे के स्वर को शार्प कर देने से यह डिमिनिश्ड स्वरांतर की प्राप्ति होती है। जैसे सा और प है, यह परफेक्ट Interval है, तो इस प की जगह मैं तीव्र म कर देता हूँ तो यह डिमिनिश्ड Interval हो जाएगा। या सा की जगह कोमल रे कर दूँ और प को प ही रखूँ तो यह भी एक डिमिनिश्ड Interval है। अब है इन्वर्टेड Interval. अगला इन्वर्टेड Interval, जब किसी स्वरांतर में ऊपर के स्वर को एक सप्तक नीचे कर दिया जाए तो यह इन्वर्टेड Interval कहलाता है। अब जैसे मैं आपको पाँच फिफ्थ जो Interval है वो कौन-कौन से स्वरों के मध्य होता है? सा और प के मध्य, मध्य सप्तक का सा और मध्य सप्तक का प। अब इस प को अगर मैं मध्य सप्तक की जगह मंद्र सप्तक का कर दूं तो वह अंतराल जो मंद्र सप्तक के प और सा के बीच में हो जाएगा वह उल्टा हो जाएगा, तीन बटा दो की जगह दो बटा तीन हो जाएगा। तो इसलिए इसको इन्वर्टेड Interval कहते हैं। या जैसे फोर्थ Interval है, फोर्थ Interval सा और म के बीच में, तो म को मैं मध्य सप्तक के बजाय मंद्र सप्तक में कर दूं तो वह म और सा वह Interval तीन बटे चार की चार बटे तीन के बजाय तीन बटे चार हो जाएगा और यह इन्वर्टेड Interval हो जाएगा। अगला है सातवां कंपाउंड Interval. जब किन्हीं दो स्वरों में एक सप्तक से अधिक की दूरी हो तो इसे कंपाउंड Interval कहते हैं। जैसे मान लीजिए मैं सा मध्य सप्तक का लेता हूँ और रे तार सप्तक का या ग तार सप्तक का या म तार सप्तक का लेता हूँ, यह कंपाउंड Interval कहलाता है। तो ये इस प्रकार से सात तरह के Interval होते हैं। ग्यारह तरह ग्यारह स्वर इंटरवल्स होते हैं जो सात प्रकार के कहलाते हैं। ये आपको आज हमने इसमें चर्चा करी और इसमें से अगर आपको कुछ नहीं समझ में आया हो, कोई जिज्ञासा हो, कोई शंका हो तो आप व्हाट्सएप ग्रुप में अपनी शंका रख सकते हैं। धन्यवाद।